तो गाईज आगए हम दाधरदाम जैसे की देख पा रहे हैं आप व्यू यहां का नजारा यह है प्राचीन मंदिर और यह है यहां का व्यू पूरी चारो तरफ हर्याली गाईज देख सकते हैं ग्रीनरी चारो तरफ और नीचे पूरे सैसा लग रहा है सोने जैसा बना हुआ है कुछ देख सकते हैं गाईज चारो तरफ हर्याली बोलते हैं ना राजिस्तान में कोई जगे नहीं है गूमने की खाली रहती रहता है देखिए गाईज यहां पर आप हर्याली है चारो तरफ तो गाईज यह पेड़ देख सकते हैं यहां पर पेड़ है पता नहीं कितना अंदर दबावा है यह पेड़ यह काटा है इसको कुछ पता नहीं है काटाची तरीके से होगा देखो यह सीडिया है यह एक रस्ता आने का और यह है मंदर जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह यह है गाईज सीडियो वाला रस्ता तो गाईज यह है जग जीवन बाबा का टेंपल गुफा बहुत बड़ा गंटा देख सकते हैं यह है यह है जग जीवन बाबा की गुफा हो रही है यह है गुफा यह है यह है गुफा यह ही पा रहा होगा आप यह है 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 आपको बहुत देर से बोल रहा है सीडियो के माध्यम से आना हो यह पूरा नीचे तक जाता है यह है यहां से पूरा व्यू है आपके सामने और इसके उपर महादेव का मंदिर उपर बनावा है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा आप जब तब यह देख सकते हैं यहां यहां आपके लाएं तो गाइस यह है जग जी रवन बाबा की गोफाह घरा करेश्टन देख सकते हैं यहां पे जग जी रवन बाबा था पस्तेया करते थे हाजार ताल पहले हैं तो गाइस यह सीडियो वाला रस्ता बोल रहा था यह उपर आने को कि देखो वहां से है नीचे वहां तक पूरा आपको ऐसे वहां जाना पड़ेगा फिर उसके बाद एक और रस्ता है जो पीछे उपर से आता है यह सीडियो वाला रस्ता गाइस तो गाइस जो आपने उपर गुफा देखी थी वह यह वाले पहाड़क से ही कटके बनीवी है यहां पर जग जीवन बाबा तपस्या गड़ते थे वह यह है और उपर है महाकाल का मंदिर और आप देख सकते हैं क्या नजारा है चारों तरफ हर्याली हर्याली प्यूडिफुल व्यू फ्रॉम दटॉप यह बाइक नीचे जा रही है चल रही है एक यह रस्ता है सो सीडिया गई जयादा सीडिया नहीं है अब सीडियों से भी आ सकते हैं तो यह है मंदिर जग्जीवन बाबा का और यहीं गुफा है और यह वाला वाला बीच वाला रस्ता है जो कि हम यहां से नहीं है हम आए उपर से आए थे तीन रस्ते मैंने आपको बता दी हैं एक सीडियो वाला एक यह और तीसरा जो की हम जहां से आए थे चलो चलते हैं उपपर तो गाइस जैसे की देख पार है आप यह मंदिर का नजारा बाहर से यह मार्बल से बना हुआ पूरा देख सकते हैं तो गाइस यह है मार्बल वाला देख सकते हैं कि अपर देख सकते हैं इस तरफ है आपको अपर देख सकते हैं इस तरफ है गुफा क्या व्यू है गाइस शांदार व्यू once in a life you have to come you must visit this place तो गाइस यह है माकाल का मंदिर जैसे कि आप देख पा रहे हैं आहे हैं यहां पे तर्चन करने हर हर मादेव आप शिवलिंग देख सकते हैं आप किता सुंदर बनावा है आपे एक बार आपको आना है चलिए हर हर मादेव तो गाइस यह है देख सकते हैं आपको शूद हो के जाना पड़ता है मंदिर में आने से पहले शूद होना पड़ता है पूरा फिर मंदिर में जाया चाहता है पारे शारी गाइस है कि हमालेयन म्राजा खड़ा है वहां पर अगि हमालें यह से ख़ाइब यह है जग जीवन बाबा का मंदिर यशे का आप देख पा रहे हैं पूरा ऐसे गोल गूंग जाओ जैसे की एस यूदर हार टेंपल में होता है तो गाइस यह है जगे वही वाली और यह बैक साइड का व्यू है गाइस चारो तरफ ग्रीनरी ही ग्रीनरी नजर आएगी आपको देख सकते हैं आप और वोरा टेंपल जग जीवन बाबा का रोहो नाँ पो ग्रीनरी नाँ तो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ पर प्रोजेक्ट बन रहा है एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट यहाँ पर अनुमान जी की मोर्ती बनेगी और यह व्यू देख सकते हैं आप उपर से कैसा लगता है यह जग जीवन टेंपल कि बाबा की गुफा पूरा आपक दिखा रहा हूं कि दो तीन चार साल में आप देखेंगे यहां पर कुछ अलगी व्यू देखने को मिलेगा यहां मूर्ती बन जाएगी तालाब बन जाएगा ऐसा बोल रहे हैं लोग यहां कि आठा जग जीवन आवा देखेंगे गाइस यह व्लॉग यहां पर एंड होता है अब मिलते हैं